पिछले कई क्लास में जो है जियोलॉजी के बारे में बताया, इनके ओरिजिनेटर कौन है, यानी जेम्स हटन है, उनके फादर तो कौन हो जाएगा, जेम्स हटन हो जाएगा। ब्रांचेस की बात करें तो आपको मैंने बताया था कि ट्वेल्थ में जो है चार ब्रांच पढ़ना पड़ता है। ट्वेल्थ में कितना, चार ब्रांच पढ़ना पड़ता है, petrology, palaeontology, stratigraphy and economic geology, है ना। तो आपका ये ब्रांचेज हो गया। अगर इनके स्टडी क्षेत्र की बात करें, है ना, तो इनके स्टडी क्षेत्र में मैंने बताया था कि पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, है ना, यानी ओरिजिन ऑफ अर्थ, है ना, age of earth, internal part of earth, external part of earth, है ना। इनके अलावा जो है रॉक्स का, यानी चट्टानों का, शैलों का, है ना, इन सारे चीजों का स्टडी जो है इन्हीं जियोलॉजी के अंतर्गत करते हैं, है ना। तो जैसे कि मैंने चार ब्रांच बताया था, पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी, है ना, इनमें मुख्यतः जो है रॉक का अध्ययन होगा। दूसरा नंबर में बात करें तो जैसे इकोनॉमिक जियोलॉजी, इकोनॉमिक जियोलॉजी, है ना, इनमें जो है आपका मिनरल्स वगैरह के बारे में अध्ययन होता है, है ना। खास करके जो JAC Board से अगर यदि है तो स्पेशल रेफरेंस टू झारखंड के संदर्भ में, है ना। इनमें तीसरा ब्रांच मैंने आपको बताया था पैलेंटोलॉजी, पैलेंटोलॉजी। इस पैलेंटोलॉजी के अंतर्गत जो है मुख्य रूप से फॉसिल्स का स्टडी होता है, फॉसिल्स का स्टडी होता है, यानी आपका एनिमल्स से रिलेटेड एंड प्लांट्स से रिलेटेड, एनिमल्स एंड प्लांट्स से रिलेटेड, है ना। इसके बाद जो चौथा ब्रांच है आपका स्ट्रेटिग्राफी, स्ट्रेटिग्राफी, ये स्ट्रेटिग्राफी एक ऐसा ब्रांच है जो ये petrology, economic geology and palaeontology तीनों का जो है इसमें स्ट्रेटिग्राफी के अंदर इनका कॉम्बिनेशन है, है ना। तो मैं जो है क्लास को लेकर आगे बढ़ूंगा। आज जो है मैं चर्चा करूंगा पेट्रोलॉजी के बारे में, है ना। पेट्रोलॉजी के बारे में मैं डिस्कस करूंगा आज। पेट्रोलॉजी, पेट्रोलॉजी यानी हिंदी में इसे शैल या चट्टानी विज्ञान भी कहा जाता है, चट्टानी विज्ञान, शैल या चट्टानी विज्ञान, है ना। तो आपका पेट्रोलॉजी यानी शैल या चट्टानी विज्ञान, और मैंने आपको बताया था कि शैल विज्ञान का जो है आगे बढ़ने से पहले आपको शैल को समझना जरूरी है कि आखिर शैल क्या है। तो मैंने आपको एक वीडियो भी शेयर किया था जिसमें मैंने शैल का फॉर्मेशन कैसे होता है पूरा विस्तार पूर्वक जो है उसमें दिखाया गया है। फिर भी मैं जो है थोड़ा सा चर्चा कर लूंगा बहुत कम समय में कि पूरे विश्व को जो है सेवन टेक्टोनिक प्लेट्स और छोटे बीस टेक्टोनिक प्लेट्स में पूरे धरती को, पूरे वर्ल्ड के धरती को सात बड़े टेक्टोनिक प्लेट्स और बीस अन्य छोटे टेक्टोनिक प्लेट्स में डिवाइड किया गया है, है ना।
अब क्या होता है कि जब ये दो टेक्टोनिक प्लेट्स क्या होता है कि अपने आसपास के क्षेत्रों में जो है मूवमेंट होते रहता है, इस तरह गति होते रहता है, है ना, कुछ हॉरिजेंटली तो कुछ वर्टिकली, वो इस प्रकार होता है, है ना। इस प्रकार दो टेक्टोनिक प्लेट जो है मूवमेंट करता है। ये दो टेक्टोनिक प्लेट जब आपस में मूवमेंट के दौरान टकरा जाता है तो आपको भूकंप के रूप में महसूस होता है, है ना। और मैंने बताया था कि भूसतह यानी आप और हम जहाँ पर है ये भूसतह हो गया, जिसे अंग्रेजी में क्रस्ट कहा जाता है। क्रस्ट के नीचे वाले क्षेत्र को जो है और दो अन्य भागों में बांटा गया है, जैसे मैंने बताया था मेंटल और कोर, है ना, मेंटल और कोर, है ना। तो इन मेंटल वाले एरिया में क्या होता है, एक मैग्मा चेम्बर होता है, मैग्मा चेम्बर। उस मैग्मा चेम्बर में क्या रहता है, मैग्मा मौजूद रहता है। मैग्मा मैग्मा मौजूद रहता है, कहने का मतलब कि आपका मैग्मा जो है वो आग के दहकता हुआ गोला जैसा होगा, है ना, और वो तरल अवस्था में होगा, आग के जैसा गोला। वहाँ जो मैग्मा चेम्बर जिस एरिया में रहता है वहाँ टेम्परेचर लगभग 1000 डिग्री से 2000 डिग्री सेल्सियस के बीच रहता है, जिसके कारण टेम्परेचर अधिक होने के कारण, है ना, क्रस्ट के अंदर टेम्परेचर अधिक होने के कारण मैग्मा चेम्बर के संपर्क में जो भी चीज आता है, है ना, यानी मैग्मा चेम्बर के कांटेक्ट में जो भी आता है, चाहे वो आ, मिट्टी हो, धुलकन हो या कोई मिनरल्स हो, उनको आपका जो है लिक्विड स्टेट में चेंज कर देता है, यानी तरल अवस्था में चेंज कर देता है, है ना। तो वो क्या होता है कि आग के दहकता हुआ गोला जैसा दिखाई पड़ता है। तो जब दो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराता है तो आपको भूकंप के रूप में महसूस होता है, और दो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराने के समय भूसतह के अंदर वाले भाग में दरारें पड़ जाती है, यानी छिद्र हो जाता है, यानी फट जाता है, यानी आपका जो भूसतह है यानी क्रस्ट के अंदर जो सॉलिड पार्ट है, यानी इंटरनल पार्ट ऑफ अर्थ के अंदर, है ना, उसमें क्या होता है कि सॉलिड पार्ट में जो है क्रैक हो जाता है, है ना। मैंने वीडियो के माध्यम से आपको बताया भी था नेपाल का उदाहरण देके, है ना, कि सड़क जो है फट गया था आ, आपका अर्थक्वेक की वजह से। तो उन क्रैक पार्ट्स में, है ना, उन क्रैक जो छिद्र है, दरारें हैं, उन दरारे से होकर तरल अवस्था में जो मैग्मा है वो निकलता है, है ना। यानी आपका यहाँ यदि, चलिए मैं यहाँ मिटाता हूँ, मान लीजिए ये आपका क्रस्ट है, भूसतह है, इसके अंदर क्या है, ये मैग्मा चेम्बर है, ये वाला मैग्मा जोन है या मैग्मा चैम्बर कहिए, मैग्मा जोन या मैग्मा चैम्बर। अब मान लीजिए कि दो टेक्टोनिक प्लेट्स जब टकराया तो इस प्रकार के इंटरनल पार्ट ऑफ अर्थ में जो है क्रैक हो गया, है ना। मैंने क्या बताया था कि जब दो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में तेज गति से टकराएगा तो क्रैक जो है क्रस्ट तक हो जाएगा। यदि दो टेक्टोनिक प्लेट्स जो है आपस में धीमी गति से टकराता है तो आपका जो है क्रस्ट तक नहीं पहुंच पाएगा और पृथ्वी के अंदर ही किसी भाग में जो है क्रैक होकर रह जाएगा, यानी बाहर तक नहीं पहुंच पाएगा, उनका असर बाहर तक नहीं दिखाई पड़ेगा, है ना। तो अब क्या होगा कि मान लीजिए कि जो है मैं दो दोनों चीज यहाँ पर दिखाना चाहूंगा। क्रैक भाग जो है मान लीजिए ऊपर भी हो गया, ऊपर तक, ऊपर भी तक हो गया यानी क्रस्ट तक, और ये कुछ क्रैक जो है क्रैक्स जो है वो नीचे तक ही रह गया, है ना, नहीं दरारें। तो अब मैग्मा में क्या होता है कि इस मैग्मा चेम्बर में, तरल मैग्मा में विभिन्न प्रकार के मिनरल्स, है ना, डिफरेंट टाइप्स के मिनरल्स जो इकोनॉमिकली दृष्टिकोण से वो इम्पोर्टेंस भी है तो कुछ इम्पोर्टेंस नहीं भी है, है ना। तो अब क्या होता है कि इस मैग्मा चेम्बर में जो आपका आग के जैसा दहकता हुआ गोला दिखाई पड़ता है, इसमें आपका मिनरल्स भी मौजूद रहता है, मिनरल्स एवं विभिन्न प्रकार के गैस भी मौजूद रहता है, है ना। अब आप जानते हैं कि किसी भी चीज में यदि गैस उसके साथ मौजूद है तो हमेशा वो ऊपर ठेलने की कोशिश करेगा, यानी ऊपर उठने की कोशिश करेगा। जिस प्रकार प्रेशर कुकर के अंदर, है ना, आपका जब पानी को बॉईल करते हैं तो वो आपका वहाँ भाप बनता है, यानी प्रेशर बनता है और आपको ऊपर फेंकने की कोशिश करता है। तो ठीक उसी प्रकार उस प्रेशर कुकर में क्या होता है कि एक प्रेशर कुकर का ढक्कन होता है, है ना। वो ढक्कन में क्या होता है कि अगर प्रेशर अधिक, है ना, अगर प्रेशर अधिक बढ़ गया तो प्रेशर कुकर का ढक्कन को ऊपर उठा देता है और वहां से भाप निकलने की कोशिश करता है। अब इससे आप ये समझिए कि प्रेशर कुकर में भाप यदि अधिक भर जाता है और ढक्कन यदि बंद रहता है, जाम लग जाता है, तो प्रेशर कुकर जो है ब्लास्ट करने की चांसेस बढ़ जाता है, है ना। चलिए एक हिमांशु भाई जो है अभी रिक्वेस्ट भेजा था, मैं उसको जो है एक्सेप्ट कर लिया। हिमांशु भाई आप अगर आप जो है क्लास अटेंड कर लीजिए क्योंकि क्लास जो है स्टार्ट है, है ना।
हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं, है ना। तो जो है मैंने बताया आपको कि प्रेशर कुकर जो है ब्लास्ट कर जाता है, है ना। तो ठीक उसी प्रकार यहाँ भी प्रेशर अधिक होने के कारण, है ना, गैस अधिक होने के कारण ये ऊपर उठने की, ये जो आग के जैसा दहकता गोला है ये ऊपर उठने की कोशिश करता है, लेकिन आपका भूसतह में जो है वो ठोस पार्ट होने के कारण नहीं निकल पाता है। तो जब दो टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में टकराता है तो आपका जो है सॉलिड पार्ट को क्रैक कर देता है, और अगर तेज गति से टकराएगा तो आपका क्रैक जो है क्रस्ट तक हो जाएगा, यदि धीमी गति से टकराएगा तो क्रस्ट तक नहीं पहुंच पाएगा, यानी दरारें जो है भूसतह के अंदर यानी क्रस्ट के अंदर ही किसी भाग तक रह जाएगा। इन दरारे से होकर, इन क्रैक से होकर तरल मैग्मा निकलता है। तो मान लीजिए कि क्रैक भूसतह के अंदर तक ही हुआ यानी क्रस्ट के अंदर, तो यहीं तक सीमित रह जाएगा। यदि क्रैक जो है क्रस्ट तक हो जाता है तो इन क्रैक्स लाइन से होकर मैग्मा निकलने की कोशिश करेगा और इस प्रकार जो है इधर उधर फ्लो होकर फैल जाएगा, है ना। और जो है लंबे समय तक अगर चलता है इस यही प्रक्रिया तो आपका जो है इस प्रकार के जो है स्ट्रक्चर बना देगा। जब तरल मैग्मा, एक भाई अभी और जुड़े, है ना। चलिए, तो वॉइस एंड वीडियो आप लोगों को क्लियर है? वॉइस एंड वीडियो क्लियर है आप लोगों को? वॉइस एंड वीडियो क्लियर है? ओके ठीक है, मैं आगे बढ़ता हूँ, है ना। तो ये देखिए मैंने क्या बताया कि आपका ये भूसतह है यानी क्रस्ट है, और क्रस्ट के नीचे एक मैग्मा चेम्बर है, और इस मैग्मा में तरल अवस्था के रूप में मैग्मा रहता है। मैग्मा देखने में आग के गोला जैसा होगा, है ना। तो इसमें इस मैग्मा चेम्बर में जो है विभिन्न प्रकार के मिनरल्स मौजूद होता है, गैस मौजूद होता है। तो गैस के वजह से ऊपर उठने की कोशिश करता है। तो इन दरारों से होकर, इन भूसतह के अंदर इन छिद्रों से होकर क्या होता है कि तरल मैग्मा बाहर निकलता है और इधर उधर फैल जाता है, और फैलने के बाद ये ठंडा होकर ठोस चट्टानों में बदल जाता है, है ना। अब जो जब तक ये भूसतह के अंदर था तो इसका नाम क्या था? मैग्मा था। यही तरल मैग्मा, तरल मैग्मा जब क्रस्ट के बाहर यानी भूसतह के बाहर, भूसतह के बाहर आ जाता है तो उसका नाम लावा पड़ जाता है। यानी लावा और मैग्मा में अंतर कुछ नहीं है जब तक वो इंटरनल पार्ट ऑफ अर्थ में है। सर ये दोनों आईडी मेरे ही हैं। और ठीक है, तो दोनों आईडी से काहे ज्वाइन किया भाई?
है ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मैंने यहाँ क्या बताया कि मैग्मा और लावा दोनों सिमिलर है, बस इसमें अंतर इतना है कि जब तक वो क्रस्ट के अंदर है मैग, ए, तरल अवस्था के रूप में आग का गोला, तो उसका नाम मैग्मा है। यही तरल पदार्थ जब भूसतह के बाहर यानी क्रस्ट के बाहर आता है तो उसका नाम लावा पड़ जाता है। तो भूसतह के अंदर से तरल अवस्था के रूप में मैग्मा जब क्रस्ट के बाहर आता है तो ये लावा बन जाता है, और यही लावा जब ठंडा होकर ठोस अवस्था में बन जाता है तो आपका ये ठोस अवस्था के रूप में जमे जो है इसे चट्टान कहा जाता है। चट्टान यानी अंग्रेजी में बोला जाए तो रॉक कहा जाता है, है ना। आपका क्रस्ट के बाहर जो आप झारखंड के अंदर, छत्तीसगढ़ में या अन्य जगह में जो पहाड़ देख पा रहे हैं आप, यही उन, इसी तरह उनका फॉर्मेशन होता है। तो आपका ये जो रॉक यानी चट्टान देख पा रहे हैं, यही आपका पहाड़ है, समझ पा रहे हैं। तो पहाड़ जो देख पा रहे हैं वो वही क्या है, रॉक है, वही आपका चट्टान है, समझ गए। तो अब जो है मैंने यहाँ आपको पेट्रोलॉजी ब्रांच शुरू किया हूँ, यानी सैल यानी चट्टान, समझ गए। तो चट्टान का निर्माण इस प्रकार हुआ, चट्टान कहिए या सैल कहिए, दोनों एक ही बात है, है ना। यानी अंग्रेजी में उसे रॉक कहा जाता है। अंग्रेजी में क्या कहा जाता है, रॉक कहा जाता है, यानी सैल या चट्टान, है ना। तो पेट्रोलॉजी को हिंदी में सैल या चट्टानी विज्ञान कहा जाता है और सैल या चट्टान को अंग्रेजी में रॉक कहा जाता है, समझिए। आगे फिर मैं समझाता हूँ आपको ये समझ में आया या नहीं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि रॉक का फॉर्मेशन कैसे होता है, यानी सैल कैसे बनता है, यानी चट्टानों का फॉर्मेशन कैसे होता है। समझ पाए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें यस सर। अगर समझ गए होंगे कि चट्टानों का फॉर्मेशन कैसे होता है तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए कि सर समझ में आ गया। चलिए टिंकू भाई आप जरूर बताइए कि आपको समझ में आया या नहीं आया सैल या चट्टान। चलिए मैं कमेंट रीड कर लेता हूँ। यस वेरी गुड। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। आप जैसा कि यहाँ देख पा रहे हैं कि ये पेट्रोलॉजी है, है ना, पेट्रोलॉजी है, यानी जियोलॉजी की तरह ये भी जो है दो शब्दों के मेल से बना है, यानी पेट्रोलॉजी, है ना।
पेट्रोलॉजी। और ये जो पेट्रोलॉजी है ये आपका दो शब्दों के मेल से बना है, यानी पेट्रोलॉजी, है ना। पेट्रोलॉजी को जो है ग्रीक भाषा में यानी एंशियंट लैंग्वेज में यानी ग्रीक भाषा में पेट्रोलॉजी को पेट्रालोगोस लिखा जाता था। पेट्रालोगोस, पेट्रो को क्या लिखा जाता था? पेट्रा लिखा जाता था, और लॉजी को जो है वो आपका लोगोस लिखा जाता था। समझ में आ रहा है? पेट्रा सॉरी पेट्रो को पेट्रा और लॉजी को लोगोस। किस भाषा में? ग्रीक भाषा में, यानी एंशियंट लैंग्वेज में। समझ गए? इस पेट्रा लोगोस को जिसे आज हम पेट्रोलॉजी कहते हैं, समझ गए? तो अब हम समझेंगे कि इस पेट्रो पेट्रा लोगोस का मतलब क्या है, है ना। तो आपका जो है इस शैल या शैल चट्टानी विज्ञान को शॉर्टकट में शैलिकी भी कहा जाता है। शैलिकी, शैलिकी कहिए, शैल कहिए, चट्टानी कहिए या पेट्रोलॉजी कहिए, है ना। आगे और एक नाम मैं सिखा रहा हूं, चलिए। तो पेट्रा का मतलब होता है रॉक। पेट्रा का मतलब क्या होता है? रॉक होता है। पेट्रा का मतलब क्या होता है? रॉक, जिसे हिंदी में शैल या चट्टान कहा जाता है, चट्टान कहा जाता है। और लोगोस को जो है, लोगोस का मतलब होता है साइंस, है ना। और इसे हिंदी में क्या कहा जाता है? विज्ञान कहा जाता है। तो जियोलॉजी भी क्या है? एक विज्ञान का शाखा है, समझ गए। पेट्रोलॉजी ठीक उसी प्रकार जियोलॉजी का एक शाखा है। तो पेट्रोलॉजी आया है पेट्रालॉगोस से, और पेट्रा का मतलब होता है रॉक और लोजी लोगोस का मतलब होता है साइंस। तो इसका मतलब क्या हो गया? रॉक साइंस, हिंदी में शैल विज्ञान या चट्टान विज्ञान, है ना। तो इसका मतलब कि petrology is also known as rock science, मतलब क्या कि पेट्रोलॉजी को रॉक साइंस भी कहा जाता है। समझ में आ रहा है? यानी petrology is also known as rock science. अगर मैं एमसीक्यू में इस तरह क्वेश्चन पूछा जाए, अगर एमसीक्यू में इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए कि पेट्रोलॉजी में किन का स्टडी किया जाता है, पेट्रोलॉजी में किन का स्टडी किया जाता है, ए नंबर में ऑप्शन दे देगा रॉक का दे देगा, बी नंबर में आपको अर्थक्वेक दे देगा, सी नंबर में वोल्केनो दे देगा, वोल्केनो देगा, डी नंबर में नन ऑफ this देगा। तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा?
रॉक हो जाएगा, क्योंकि मैंने बताया कि डेफिनेशन से ही पता चलता है कि petrology is also known as rock science, है ना। यानी पेट्रा, पेट्रा का मतलब ही होता है रॉक और लोगोस का मतलब होता है साइंस, यानी रॉक साइंस। क्वेश्चन ऐसे भी हो सकता है, है ना। क्वेश्चन ऐसे भी घुमा के पूछ सकता है कि रॉक साइंस, सॉरी चट्टानों का अध्ययन यानी रॉक का स्टडी निम्न में से, यानी निम्न में से किस जियोलॉजी के किस ब्रांच में इनका स्टडी किया जाता है। यानी क्वेश्चन पूछ देगा कि rock, rock is study, rock is study under the in which branch, है ना। यानी कह देगा कि रॉक जो है आपका जियोलॉजी के किस ब्रांच में अध्ययन किया जाता है। तो मैं आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ कि पेट्रोलॉजी ब्रांच पढ़ा रहा हूँ और इस पेट्रोलॉजी के अंदर रॉक पढ़ा रहा हूँ। तो आपका एमसीक्यू का जवाब क्या हो जाएगा कि रॉक साइंस, रॉक का अध्ययन जो है पेट्रोलॉजी। यस, बिल्कुल सही आंसर है आपका, है ना। तो एमसीक्यू जो है इसी तरह जो है बना के पूछता है, है ना। अब मैं आगे बढ़ता हूँ, आप लोग समझ गए कि पेट्रा जो है, पेट्रोलॉजी जो है पेट्रा लोगोस से आया है और पेट्रा का मतलब होता है रॉक और लोगोस का मतलब होता है साइंस, यानी रॉक साइंस। इसमें आगे कह रहा है कि पेट्रोलॉजी में जो है विभिन्न प्रकार के, इसमें जो है मुख्यतः पेट्रोलॉजी में जो स्टडी होगा वो चट्टानों का स्टडी होगा, है ना। इसमें कह रहा है कि पेट्रोलॉजी में जो विभिन्न प्रकार के चट्टानों के बारे में अध्ययन किया जाता है, जिसमें चट्टानों की मौजूदगी यानी इसमें जो है डिफरेंट टाइप्स के चट्टानों का अध्ययन होता है, है ना। अब समझेंगे कि ये पेट्रोलॉजी के अंदर जैसे आपने पढ़ा रॉक, रॉक यानी सेल या चट्टान, तो चट्टानों को जो है उनके स्ट्रक्चर, उनकी उपस्थिति, उनकी मौजूदगी, उनकी संगठन, उनके आधार पर जो है इसे तीन भागों में डिवाइड किया गया है, है ना। यानी चट्टानों को जो है, यानी शैलों को जो है, शैलों को जो है, यानी चट्टानों को जो है उनके उपस्थिति के आधार पर, उनके संरचना के आधार पर, है ना, उन्हें तीन भागों में डिवाइड किया गया है। और पहले का नाम है आग्नेय शैल, फर्स्ट का नाम है आग्नेय शैल या आग्नेय चट्टान भी कहते हैं, चट्टान। दूसरा जो इसका भाग है वो अवसादी है, अवसादी शैल या चट्टान। तीसरा जो है वो कायांतरित है, कायांतरित या रूपांतरित भी कहा जाता है, या रूपांतरित चट्टान, है ना। इस आग्नेय को जो है अंग्रेजी में जो, अंग्रेजी में जो है Igneous Rock कहा जाता है, Igneous Rock, sedimentary rock, सेडिमेंट्री रॉक और ये मेटामॉर्फिक रॉक, मेटामॉर्फिक रॉक, है ना। चलिए आप क्या कमेंट किए जरा मैं रीड कर लेता हूँ। Igneous rock, metamorphism, facies and sedimentary, yes बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट, है ना। तो आपका Petrology के अंदर ये Igneous Rock हो गया, सेडिमेंट्री हो गया, मेटामॉर्फिक हो गया। तो अब तक आपने जाना कि ये रॉक का फॉर्मेशन कैसे हुआ। अब रॉक को जो है तीन भागों में डिवाइड किया गया है, आपका igneous rock, sedimentary and metamorphic, है ना। तो अब समझेंगे कि आखिर Igneous Rock क्या है, सेडिमेंट्री क्या है और मेटामॉर्फिक क्या है, फिर हम आगे बढ़ेंगे, है ना। चलिए आग्नेय शैल यानी Igneous Rock किसको कहेंगे समझते हैं, उसके बाद फिर हम सेडिमेंट्री पे जाएंगे। पहले हम अभी समझेंगे Igneous Rock को। Igneous Rock, चलिए इस Igneous Rock यानी आग्नेय शैल, अभी थोड़ी देर पहले मैंने चर्चा किया कि ये आपका क्रस्ट है, इसके नीचे मैग्मा चेंबर मौजूद है, इस यानी भूसतह। तो अभी मैंने चर्चा किया कि भूसतह के नीचे एक मैग्मा चेंबर मौजूद रहता है और यहाँ से तरल मैग्मा भूसतह के बाहर निकलता है और इधर उधर फैल जाता है और ठंडा होने के पश्चात ये ठोस अवस्था में जम जाता है, यानी सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाता है। सॉलिड स्टेट में चेंज होने के बाद ये हार्ड मटेरियल्स बन जाता है, यानी पहाड़ का संरचना ले लेता है, यानी पहाड़ का स्ट्रक्चर ले लेता है। तो भूसतह के अंदर से निकले लिक्विड स्टेट में जो मैग्मा है वो क्रस्ट के बाहर आने के बाद सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाने के बाद रॉक का फॉर्मेशन होता है। सबसे पहले रॉक का फॉर्मेशन होता है और यही रॉक का नाम है Igneous Rock. समझ गए? यही रॉक का नाम क्या है? Igneous Rock. यानी Igneous Rock सबसे पहले रॉक का फॉर्मेशन हुआ किस टाइप का? Igneous Rock का। इसलिए Igneous Rock को प्राइमरी रॉक भी कहा जाता है। Igneous rock is also known as primary rock. Question में आता है कि प्राइमरी रॉक कौन है, Igneous Rock है, सेडिमेंट्री है या मेटामॉर्फिक? तो सबसे पहले Igneous Rock का निर्माण हुआ। प्राइमरी मतलब क्या हुआ? फर्स्ट, फर्स्ट मतलब वन, सेकेंडरी मतलब द्वितीयक यानी दूसरा, और टर्सरी मतलब तीसरा। तो प्राइमरी में किसको रखा गया? Igneous Rock को, क्योंकि सबसे पहले Igneous Rock का ही फॉर्मेशन होता है। यानी भूसतह के ऊपर जो भी पहाड़ नुमा स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं वो सब का सब क्या है? Igneous Rock का एग्जाम्पल्स है। समझ गए? चलिए मैं आपका कमेंट रीड कर लेता हूँ। सेडिमेंट्री, उबालता हुआ उबलता हुआ पत्थर जो कि वोल्केनोस के ऊपर में रहता है, है ना। देखिए ये जो है आपका, ये जो उबलता हुआ आग का गोला है यानी पत्थर जो है जब लिक्विड में चेंज हो गया तो वो उन क्रैक से के यानी क्रस्ट के अंदर क्रैक से होकर बाहर आ गया, है ना। बाहर आने के बाद ये सॉलिड स्टेट में चेंज हो गया, तो अंदर से बाहर निकलने की इस प्रोसेस को वोल्केनो कहा जाता है। वोल्केनो जिसे वोल्केनिक इरप्शन भी कहा जाता है, यानी ज्वालामुखी का उद्गार, समझ गए। तो आपका प्रोसेस का नेम है कि जब भूसतह के अंदर से, जब क्रस्ट के इंटरनल पार्ट से लिक्विड स्टेट में मैग्मा जब क्रस्ट के बाहर आकर सॉलिड स्टेट में चेंज हो जाता है तो रॉक का फॉर्मेशन होता है और इन्हीं प्रोसेस को वोल्केनिक इरप्शन कहा जाता है, यानी ज्वालामुखी का उद्गार होना, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपका चट्टानों का निर्माण हुआ, इन चट्टानों को Igneous Rock नाम दिया गया। Igneous Rock से ही टूटने फूटने से सेडिमेंट्री का निर्माण होता है, इनके विघटन से फिर मेटामॉर्फिक का निर्माण होता है, समझ गए। यानी सबसे पहले Igneous Rock का फॉर्मेशन होगा, सेडिमेंट्री का होगा, फिर मेटामॉर्फिक का होगा, है ना। तो आपको समझ में आया कि ये Igneous Rock का फॉर्मेशन होगा, फिर इग्नियस से सेडिमेंट्री और सेडिमेंट्री से मेटामॉर्फिक, है ना। तो अब जो है आगे, अब जो है हम लोग जो है सबसे पहले Igneous Rock को लेकर चलेंगे, सबसे पहले Igneous Rock को लेकर चलेंगे, है ना। इसमें Igneous Rock जो है ये भी जो है इग्नियस जो है, Igneous Rock जो है ये इग्नियस को जो है आपका लैटिन भाषा में, है ना, लैटिन भाषा में इग्निस लिखा जाता है, लिखा जाता था Ignis, I G N I S, Ignis. Sir Jharkhand में ज्यादा सेडिमेंट्री रॉक मिलता है ना? देखिए भाई सेडिमेंट्री नहीं, ज्यादातर आपका इग्नियस मिलता है। मैंने अभी क्या बताया कि क्रस्ट के ऊपर जो पहाड़ नुमा स्ट्रक्चर पे देख पा रहे हैं, है ना, जो पहाड़ के आकर देख पा रहे हैं, ये सारे का सारा Igneous Rock है। तो आपका झारखंड में पहाड़ अधिक है, समझिए पहाड़ क्या है, अधिक है, इसका मतलब Igneous Rock है। इग्नि आगे हम बताएँगे कि सेडिमेंट्री जो है आपका क्या होगा, यानी इग्नियस से ही सेडिमेंट्री का फॉर्मेशन होता है। तो सबसे ज्यादा आपका Igneous Rock ही पाया जाता है, समझिए, वो आगे हम चर्चा करेंगे। तो अब समझिए कि ये जो Igneous Rock है, है ना, ये जो Igneous Rock है ये लैटिन भाषा में, लैटिन भाषा में इसे इग्निस लिखा जाता था और इनका मतलब होता है फायर। इग्निस का मतलब होता है फायर, यानी आग के गोला जैसा, समझ गए। आगे हम नेक्स्ट क्लास में आगे Igneous Rock को लेकर आगे बढ़ेंगे, है ना। आज का क्लास जो है हम यहीं समाप्त करेंगे। आ, क्या होगा कि इनका जो पीडीएफ आपका जियोलॉजी क्या है, जियोलॉजी का ओरिजिनेटर कौन है, है ना, इनके अलावा जो है आपका Petrology क्या है, है ना, या फिर जियोलॉजी का या एम क्या है, इन सारे का पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूँगा, है ना। आप वहाँ से डेली बाय डेली जो है नोट्स करते जाइए। सर ये दोनों आईडी मेरा ही है, एक आईडी से क्लास ज्वाइन करो भाई, है ना, एक आईडी से, आ, एक आईडी से ज्वाइन करो, दो आईडी से नहीं होगा, एक आईडी से ही ज्वाइन करो, है ना। ठीक है, आ, कल मिलेंगे फिर, है ना। एक आईडी जो है, आ, एक आईडी से जो है ज्वाइन करो, जो तुम्हारा टिंकू गुप्ता के नाम से है वो जो आईडी रहेगा, और एक को जो है मैं रिमूव कर दूँगा, है ना, एक ही आईडी रहेगा, है ना। जिसको ज्वाइन करना है एक ही आईडी रखो, दो आईडी नहीं, है ना। जिससे क्लास तुमको ज्वाइन करना है एक ही से करो, है ना। ठीक है, फिर मिलेंगे कल, है ना। मैं पीडीएफ सेंड कर दूँगा, उसको डेली बाय डेली जो है लिखते जाओ। कोई भी कंफ्यूजन हो तो मैसेज बॉक्स में बेहिचक पूछो, शर्माना नहीं है। इसके बाद भी समझ में नहीं आए तो WhatsApp में मैसेज करके भी पूछो, है ना। ठीक है, कल मिलते हैं, गुड नाइट। इस आईडी से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। अरे भाई मेरा रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं है, क्लास को समझ लो, डेली बाय डेली क्लास में ही समझ लो, रिकॉर्ड करके करने की ज़रूरत नहीं है।